देखिए आरती जी आज रो रही हैं, क्यों? तो आज छोटू का याद आ रहा है, कुछ खाक याद आ रहा है कि आज के तक इतिहास में कोई ऐसी एक बेटी नहीं हुई होगी जो अपने ही पिता और परिवार का फांसी की मांग करता हो।
हम्म। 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 हम्म।
तो आरती के इस तरह के कुकृत्य से न जाने लाखों बेटियां जिसकी भविष्य बहुत बेहतर हो सकती थी, उसको बंद कमरे में, माने बंद आंग, आंगन में बंद होने पर, कैद होने पर मजबूर कर दी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये समाज पर ये कुप्रभाव पड़ा है।
हम्म।
तो अभी मैं मानते हैं वो बहुत बहादुर लड़की इस मामले में कि जब कमेंट बॉक्स में जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि लाखों में गालियां एक साथ थोक में पड़ता है होलसेल के हिसाब से।
हम्म। हम्म। अच्छा।
फिर भी यदि वो वीडियो बनाने का कुव्वत रखती है तो बहुत साहसी लड़की है, जो गाली गलौज आलोचना इससे ऊपर यदि वो लोग सोचता है तो इसको निर्लजता बोलेंगे।
हम्म। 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 अभी हमारे साथ शिवनंदन भारती हैं जो पटना हाई कोर्ट के वकील हैं। arti chhotu का मामला एक बार फिर से गरमाया हुआ है। पहले भी हम लोग ने कवर किया था जब आरती और छोटू का मामला आया था। उसमें हुआ यह था कि आरती अपने प्रेमी को अपने घर बुलाई थी मिलने के लिए। उसी दरमियान क्या हुआ ये तो आप लोग को भी मालूम है कि छोटू का वहाँ पर मौत हो गई थी, जिस वजह से आरती के पिता और भाई और उसके जीजाजी ये सब पर आरोप लगा कि उन्हीं लोगों ने आरती के जो प्रेमी हैं उसको मारे हैं। बाकी क्या था, हमारे साथ शिवनंदन भारती हैं जो आरती के पिताजी और उनके भाई यानी कि छोटू के जितने भी केस था छोटू और आरती वाला मामला में सबका केस ये देख रहे थे। हमारे साथ शिवनंदन भारती हैं और आरती के पिताजी और उन जितने भी आरोपी थे सभी लोग छूट गए हैं, सभी लोग बेल पर आ गए हैं, इसलिए एक बार फिर से ये चर्चा का विषय बना हुआ है। हमारे साथ शिवनंदन भारती हैं, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है।
जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका भी।
आरती के पिताजी जब छूट करके आए यहाँ पर आपके पास तो वो काफ़ी भावुक हो गए बोलते बोलते कि हम अपने बेटी को पढ़ाएं लिखाएं, उसको जीविका में काम दिलवाएं, उसके बाद उसको बहुत सारे सैप सोप क्या ये सब चीज़ चाहें कि उसका कैरियर अच्छा हो जाए, लेकिन वो उनके साथ क्या किया वो पूरा बिहार जान रहा है, पूरा देश जान रहा है। लेकिन कानूनी तरीके से क्या हो सकता था, क्या होना चाहिए?
देखिए, जब किसी व्यक्ति पर कोई घटना के बारे में आरोप लगाया जाता है तो कोर्ट में जब तक वो साबित नहीं हो जाता है वो आरोपी होता है।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये 302 के मुकदमा के आरोपी बनाए गए, तो ये एक अलग पक्ष है।
हम्म। हम्म।
लेकिन दूसरे पक्ष ये है कि वो किस परिस्थिति में, देखिए हम लोग के लॉ में एक सिद्धांत है रेस इप्सा लोकिटर, ये एक लेटिन वर्ड है।
हम्म। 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 हम्म।
तो रेस इप्सा लोकिटर का मतलब होता है कि थिंग्स स्पीक इटसेल्फ, परिस्थिति बहुत कुछ अपने आप बयां करती है।
हम्म। हम्म।
तो इस केस की परिस्थिति बहुत कुछ बयां कर दी है कि घटना को रात में 2 बजे में आप बुलाए घर में और उसमें जो है सो ग्रामीणों ने चोर चोर का हल्ला किया तो लोगों को ग्रामीण में तो एकता होती है, सभी लोग आए, उसको जो है सो लपड़ थप्पड़ से मारने लगे।
हम्म। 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 हम्म, हम्म। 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 हम्म,
तो आरती के पिताजी को लगा कि वो पहचानता था लड़का को, इसमें कहीं कोई इनकार नहीं, क्योंकि उनके पिताजी के साथ इसके सत्संग में जाते थे।
हम्म। हम्म। साथ, हाँ। हम्म,
तो देखा कि अरे ये तो छोटू है, तो लगा कि मॉब मार देगी इसको, तो उसको बंद करके रूम में लोग रख दिया और सुबह में पंचायती के इंतजार करने लगे और इस बीच में लड़का आत्महत्या कर लिया।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म,
तो ऐसे परिस्थिति में जो है सो इन लोगों को बेवजह का आरोपी बना दिया गया।
हम्म,
तो उसमें जो बताया गया, तो अब अब जो गुण दोष के आधार पर इनको अभी बेल मिल गया, ये लोग बेल से छूट गए।
हम्म, हम्म,
तो कोर्ट के अंदर में जो आरोप लगाए गए थे उमेश यादव के द्वारा कि उस घर में हम खिड़की से देखे उसको मारते हुए, उस रूम में खिड़की है ही नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म, जो छोटू के पिता हुए,
पिता छोटू के पिताजी का कहना था कि मैं खिड़की से देखा मारते हुए, जबकि ये है कि उस घर में खिड़की है ही नहीं।
हम्म। हाँ,
तो वह कैसे वो देख लिए।
हम्म।
तो ये बहुत सारी बातें हैं जिस चीज़ को जो है सो कोर्ट के समक्ष रखा गया और ओवरऑल अभी जो है सो बेल उसको मिल गया।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
तो तो यही है।
बेल मिलने के बाद अब आरती का बयान आता ये है। देखिए, एक तरीके से देखा जाता है कि देखा जा रहा है कि आरती जो है छोटू से प्यार की, उसके बाद तुरंत उसके छोटू के भाई मोनू से शादी कर ली, एक साल भी नहीं हुआ, तो इतना ही छः सात महीना में वो जो है अपना जो है प्रेमी बदल ली।
देखिए, जब भावनात्मक लगाव होगा,
हम्म।
जिसको इमोशनल अटैचमेंट कहते हैं, तो उसके नाम से एक जन्म क्या सात जन्म भी, सात जन्म नहीं जन्मों जन्म तक लोग प्रतीक्षा करता है।
हम्म।
तो वो भावनात्मक लगाव होगा तब।
हम्म।
लेकिन जहाँ पर फिजिकल अट्रैक्शन होगा तो एग्जिस्टेंस ऑफ फिजिकल उसका ख़त्म होगा और दूसरे चीज़ की तलाश होने लगती है।
हम्म। हम्म,
तो विद इन ए सिक्स मंथ शादी हुआ, शादी हुआ तो फिर वो सेंटिमेंट से जोड़ते हुए कि नहीं हमको समाज का दबाव था इसलिए किया, वो भी अच्छी बात है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
फिर वो वीडियो बनाए कि मैं सुहाग रात मनाई, ये सब कहने का सार्वजनिक तौर पर क्या ज़रूरत है।
हम्म।
तो उस सब के पीछे और उसके बाद जेल से निकलते ही उसका ये बयान कि हमको जान का खतरा है, उस सब के पीछे एक कहानी ये है कि उसका इरादा ये है कि वो यूट्यूब चैनल बना के वो कमाती है।
हम्म, हम्म। हम्म,
तो यूट्यूब चैनल पर यदि आप बहुत मशक्क़त करेंगे तब आपको पाँच लाख दस लाख का एक वीडियो पर व्यूअर्स जाता है।
हम्म। हम्म।
लेकिन वो देखिए आरती जी रोटी बना रही हैं तो भी चला जाता है मिलियन में।
हम्म।
तो इसके पीछे कि लोग उसको देखना चाहा।
हम्म।
तो बिना मेहनत के और बिना योग्यता के यदि आदमी का दुकान चलने लगे तो उसको मज़ा आता है।
हम्म। हम्म।
तो फिर से उसका ये देखते देखते लोगों का जब मन भर गया तो लगा कि विवाद में हम कैसे आएंगे।
हम्म। हम्म।
तो विवाद में आने के लिए वो जैसे ही देखे कि पिताजी निकल गए तो सोचे कि अब हम फिर से एक नखरा कर देते हैं।
हम्म। हम्म,
तो ये उसकी मजबूरी है। उसकी आप समझिए जब पैसा कमाने का बिना मेहनत के पैसा जब आने लगे तो लोगों की आदत बन जाती है।
हम्म। हम्म,
क्वालिटी अब खेसारी लाल यादव डांस करते हैं तो बहुत स्ट्रगल करते हैं, बहुत रिहर्सल करते हैं, तब जाके एक वीडियो वायरल होता है या होता भी नहीं है और तब होता है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हाँ, हाँ। हम्म,
और यहाँ मोनू का कमर में लचक नहीं है, फिर भी वो यदि वो गाना के साथ आ गया तो लाखों मिलियन में लोग देखते हैं उसको।
हम्म। हम्म। हम्म,
तो सवाल ये था कि उसको लगा कि भाई हमको कैसे आना है, तो इस सब चीज़ के लिए वो आरती के कंधे पर बंदूक रख के जो कहते हैं चलाने वाली बात, तो वो किया और उसका इस्तेमाल किया।
हम्म,
लेकिन हिंदू धर्म के मुताबिक और ग्रामीण कल्चर में जो सोसाइटी है, अपने इज्जत की रक्षा का काम करना पति का काम होता है।
हम्म, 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 हम्म,
कमाइए और अपने पत्नी का भरण पोषण और सम्मान पूर्वक जीवन दिलाने की काम कीजिए।
हम्म,
अब यदि वो आरती रो रही है, उस चीज़ को भी आप सार्वजनिक देखिए, आरती जी आज रो रही हैं क्यों, तो आज छोटू का याद आ रहा है, कुछ खाक याद आ रहा है, वो दिखाना चाह रहा है इमोशन से जोड़कर कि ताकि यहाँ की हिंदुस्तान की जनता इमोशनल होती है उसको देखेगी, और ये सारे चीज़ को मार्केटिंग कर रहा है वो।
हम्म, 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 हम्म,
और इसी मार्केटिंग का पार्ट था, क्योंकि इस बीच में उसका वॉच टाइम कम हो गया था, चैनल का रीच कम हो गया था, तो उसका व्यूअर्स कम हो गया था।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस चीज़ को इन्हेंस करने के लिए वो लड़की जो है अनाप शनाप बयान दे रही है ताकि लोग उसको देखें, फिर से चर्चा बने रहे।
हम्म। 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 हम्म।
तो आरती कोई ऐसा कोई बहुत ऐतिहासिक काम नहीं की थी कि उसको भारत रत्न का पुरस्कार मिलता, या ऐसा नहीं कि वो गोल्ड मेडल हिंदुस्तान के लिए लाई है किसी भी क्षेत्र में कि उसको लोग देखें।
हम्म। हम्म,
उसने इसलिए चर्चा में आया कि आज के तक इतिहास में कोई ऐसी एक बेटी नहीं हुई होगी जो अपने ही पिता और परिवार का फांसी की मांग करता हो।
हम्म। हम्म।
तो ये जो था वो अनोखी घटना थी, इसीलिए लोगों ने देखा और देखा।
हम्म।
लेकिन एक चीज़ और है, उसको हम बहुत चीज़ में मानते हैं, वो बहुत बहादुर लड़की इस मामले में कि जब कमेंट बॉक्स में जब देखेंगे तो आपको लगेगा कि लाखों में गालियां एक साथ थोक में पड़ता है होलसेल के हिसाब से।
हम्म। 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 अच्छा।
फिर भी यदि वो वीडियो बनाने का कुव्वत रखती है तो बहुत साहसी लड़की है, जो गाली गलौज आलोचना इससे ऊपर यदि वो लोग सोचता है तो इसको निर्लजता बोलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन यदि इस तरह की बातें भी यदि उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्रूरता तो है ही, बाद में लोक लज्जा का भी बहुत ख्याल रखता है लोग।
हम्म। हम्म।
इस तरह का घटना होता है तो शर्म के मारे लोग घूंघट से मुंह नहीं निकालता है कि मैंने किस चीज़ में लोग हमारा चर्चा कर रहा है।
बिल्कुल।
लेकिन यदि वहाँ पर मुस्कुराता हुआ, कमर हिलाता हुआ, ठुमका लगाता हुआ वीडियो आ रहा है तो अपने आप में बहुत कुछ वो बयां करता है।
हम्म। क्या नहीं लगता है कि इस घटना से समाज में एक बहुत बड़ा बुरा प्रभाव पड़ा है?
इस पूरे समाज इस पूरे साल भर दो बेटी का चर्चा रहा।
लोग डरने लगे हैं कि हमारी बेटी भी कहीं नहीं ऐसा कर ले। हाँ। हाँ।
एक बेटी रोहिणी यादव, जो अपने पिता को बचाने के लिए किडनी दान किया और पूरे विश्व पटल पर उसकी चर्चा हुई कि बेटी हो तो हिंदुस्तान की बेटी।
अच्छा, हाँ, पिता के लिए, हाँ। हम्म, हाँ।
देखिए सोसाइटी और कल्चर से इस तरीके से जुड़े हुए होते हैं कि अपने पिता में भी वृद्ध पिता, उसके लिए उसने अपना किडनी दान कर दिया और पिता की जान की रक्षा की उसके।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, हाँ।
और दूसरी बेटी आरती यादव, वो भी यादवे है।
हाँ। हाँ।
तो आरती यादव ने क्या किया, अपने ही पिता, अपने ही कुल, अपने ही भाई बहन भौजाई रिश्तेदार सभी की फांसी की मांग कर रही है अपने जान की रक्षा हेतु और पैसा कमाने के लिए।
हाँ। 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 हम्म। हम्म।
तो ये पूरे साल भर, तो जब आरती जैसे लोगों का उदाहरण होता है, जब गांव से, देखिए दोनों को कृत्य में समझिए, जब बच्चे पढ़ते हैं तो बोलते मैं जब बेटियां को अभी भी बहुत संघर्ष है, पिता को विश्वास नहीं होता है कि बच्चे को हम गांव से बाहर शहर की ओर पढ़ाने के लिए ले जाएं।
हम्म। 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 हम्म, हम्म।
जब बच्ची मैट्रिक पास, पास करती है और पटना की ओर रवाना होती है दिल्ली में हायर एजुकेशन के लिए तैयार होता है, बाप को ये जिज्ञासा होता है कि बेटी को हम पढ़ाएंगे, मेरा नाम रोशन करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जैसे ही वो बैग लेकर बाहर निकलती है तो बरामदे पर बैठी हुई माँ, चाची, दादी फुसफुसा के उसके पिता को कहती कि बेटी को तो भेज तो रहे हो जिद करके, कहीं आरती न निकल जाए।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो पिता के वह जो बढ़े हुए कदम होते हैं वो लड़खड़ा जाते हैं और बच्ची को घर में आंगन में फिर से वो उसको वापस कर देते हैं, यह डर के कि कहीं आरती न निकल जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो आरती के इस तरह के कुकृत्य से न जाने लाखों बेटियां जिसकी भविष्य बहुत बेहतर हो सकती थी, उसको बंद कमरे में, माने बंद आंग, आंगन में बंद होने पर, कैद होने पर मजबूर कर दी।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये समाज पर ये कुप्रभाव पड़ा है।
हम्म।
तो अभी जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो ऐसे लोगों का चर्चा समाज में ना हो, इसीलिए उस चीज़ पर जिक्र ना करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और तमाम तरह का, अभी मैंने ही उनके फादर को कहा कि आप वीडियो वो आप इंटरव्यू मत दीजिए, क्योंकि समाज में जितनी इसकी चर्चाएं होगी उतना उसका मनोबल बढ़ेगा।
हम्म। बंद कर दीजिए। बिल्कुल सही बोला। हम्म।
ना जाने चूँकि समाज में, में अंधकार से प्रकाश की ओर रास्ता दिखाने वाले लोगों की संख्या कम होती जा रही है, तो सभी लोग जो है सो उल्टा पुल्टा चीज़ को ज़्यादा प्रचार करते हैं और इसमें वो बचे।
हम्म। हम्म। हाँ। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और इस तरीके से जो है सो मुझे लगता है कि आरती का जो ये काम है उसको खुद अपने आप को आत्ममूल्यांकन करना चाहिए कि आपके पिताजी संत हैं, सत्संगी हैं।
हम्म। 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 हम्म।
कोई आज की बात नहीं कि वो घटना के बाद सत्संग, सभी लोग जानते हैं सत्संग, भजन, राम भजन वो करते थे।
हम्म। हम्म। पहले से ही थे। हम्म। मैं खुद वहाँ गा- गया था।
तो वो सत्संगी लोगों को आप झूठा साबित मत कीजिए।
हम्म। हम्म।
आपको अपने गलती का एहसास करना चाहिए कि आपने जो गलती किया उसका प्रायश्चित कीजिए, आज न कल आपको करना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और निर्दोष लोगों पर जो आप बेवजह का आरोप लगा रहे हैं उस आरोप से उसको मुक्त कीजिए और आप भी खुश रहिए और अपने परिवार को भी खुश करने कर, करके रखिए।
हम्म। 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 एक सवाल और है कि आपके अनुसार क्या लगता है कौन दोषी हो सकते हैं इस मामला में?
देखिए, इस पर हमारे जब हम बोलेंगे, हमारे पास बहुत साक्ष्य हैं, और जब मैं खुलासा करूंगा तो ज़मीन के पाँव के नीचे से ज़मीन खिसक जाएगी बहुत लोगों की।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ।
तो अभी वक्त का इंतजार कीजिए, जब ट्रायल में जब फाइनल डिसीजन आएगा तब आपको पता चलेगा कि असली कातिल कौन, और उसको मैं साबित कर दूंगा।
हाँ। हाँ। चलिए ठीक है। तो ये हमारे साथ पटना उच्च न्यायालय के वकील शिवनंदन भारती थे जिनसे बातचीत कर रहे थे। बाकी आपको क्या कुछ कहना है आप अपना प्रतिक्रिया दे सकते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। आप देख रहे थे CKTV India news, chitranjan kushwaha के साथ। नमस्कार, जय हिंद।